नमस्कार दोस्तों SRP EDUCATION पर एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम राजस्थान हाईकोर्ट से संबंधित महत्वपूर्ण खबर, गुर्जर आरक्षण से जुड़ी हुई एक खबर लेकर के आपके समक्ष प्रस्तुत हुए हैं। राजस्थान हाईकोर्ट ने रचा इतिहास। देश में पहली बार हुई ऐसी सुनवाई, वो भी एक दशक पुराने गुर्जर आरक्षण के पेचीदा मामले की सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंस से जुड़े। जयपुर से ये खबर है। राजस्थान हाईकोर्ट ने आज इतिहास बन गया है। आज एक ही मामले की दो जज साढ़े तीन सौ किलोमीटर दूरी से सुनवाई की। पहली बार खुली कोर्ट में दो जज वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए सुनवाई की है। एक दशक पुराने गुर्जर आरक्षण के पेचीदा मामले की सुनवाई जोधपुर हाईकोर्ट में मुख्य न्यायाधीश एस रविंद्र भट्ट और जयपुर में जस्टिस विनीत माथुर ने सुनवाई की। विदित है, राजस्थान में पहली बार इस तरह का प्रयोग किया गया है, जिसके तहत आज जयपुर बेंच और जोधपुर पीठ में एक साथ सुनवाई हुई। दो अलग-अलग जगहों पर बैठे जजों की खंडपीठ बनाई गई। जोधपुर से मुख्य न्यायाधीश एस रविंद्र भट्ट और जयपुर से जस्टिस विनीत माथुर ने अलग-अलग जगहों पर खंडपीठ में गुर्जर आरक्षण मामले की सुनवाई की। इससे खुले न्यायालय में विशेष वीडियो कॉन्फ्रेंस की सुविधा की गई और पूरी कार्रवाई को दोनों स्थानों पर वकील और दूसरे पक्षकार सुन और देख सके। मुख्य न्यायाधीश भट्ट ने इसकी पहल की और पिछली सुनवाई में इस तरह का सुझाव दिया गया था, जिस पर महाधिवक्ता जी एस सिंघवी और याचिकाकर्ता वकील डॉक्टर अभिनव शर्मा ने सहमति दी थी। इसके बाद इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाया गया। शनिवार और रविवार को इसका ट्रायल किया गया और ट्रायल सफल रहने पर आज सुनवाई की तारीख तय की गई। सुनवाई शुरू होने से पहले मुख्य न्यायाधीश ने बधाई दी। राजस्थान हाईकोर्ट ने रचा इतिहास। राजस्थान हाईकोर्ट ने रचा इतिहास। देश में पहली बार हुई ऐसी सुनवाई, एक दशक पुराने गुर्जर आरक्षण के पेचीदा मामले की सुनवाई। क्या था मामला? राज्य सरकार की ओर से राजस्थान पिछड़ा वर्ग संशोधन अधिनियम 2019 के तहत गुर्जर सहित पाँच जातियाँ गाड़िया लोहार, बंजारा, रेबारी व राइका को एमबीसी यानी कि अति पिछड़ा वर्ग में पाँच प्रतिशत विशेष आरक्षण देने को चुनौती दी गई। याचिका में आरक्षण को असंवैधानिक बताते हुए चुनौती दी गई है। दरअसल रोस्टर के हिसाब में मुख्य न्यायाधीश जोधपुर में सुनवाई कर रहे हैं और दूसरे न्यायाधीश जयपुर बेंच में हैं और सुनवाई के दौरान जयपुर से वकील पक्षकार जोधपुर जाते थे, जिसकी वजह से काफ़ी समय लगता था। इसी के चलते इस तरह की पहल की गई है। राजस्थान हाईकोर्ट ने इतिहास रच दिया है। पहली बार सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई है और एक दशक पुराने गुर्जर आरक्षण के मामले में आज सुनवाई की गई।
धन्यवाद दोस्तों, ये न्यूज़ थी राजस्थान हाईकोर्ट से संबंधित। राजस्थान हाईकोर्ट ने गुर्जर आरक्षण मामले की सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की है। एक जज जोधपुर बेंच, जोधपुर हाईकोर्ट से और दूसरा जयपुर बेंच में बैठे और इनकी सुनवाई ये अधूरी रही, पूरी नहीं हुई। धन्यवाद दोस्तों, यदि इस प्रकार का जो आगे की प्रक्रिया होगी गुर्जर आरक्षण से संबंधित, वो भी आपको न्यूज़ हम समय समय पर देते रहेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि भविष्य में भी आपको इस तरह की न्यूज़ मिलती रहे। धन्यवाद।